नमस्कार, मैं डॉक्टर विकास शर्मा हूँ। मैं एक स्किन स्पेशलिस्ट और हेयर ट्रांसप्लांट सर्जन हूँ DermaOne Clinic में। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक्जिमा के बारे में। हम जानेंगे कि एक्जिमा क्या होता है, ये कैसे होता है, इसके क्या-क्या इलाज होते हैं, कौन-कौन सी दवाइयाँ या क्रीम होती हैं जो कि इसके इलाज में इस्तेमाल होती हैं, और साथ-साथ हम ये भी जानेंगे कि इसके क्या-क्या घरेलू इलाज हो सकते हैं। क्योंकि एक्जिमा एक लंबे समय तक चलने वाली प्रॉब्लम है, तो हम ये भी डिस्कस करेंगे कि घर पर आप क्या-क्या चीज़ें कर सकते हैं जिनसे आपका एक्जिमा कंट्रोल में रहे। अब हम समझने की कोशिश करते हैं कि एक्जिमा क्या होता है। एक्जिमा एक प्रकार की स्किन एलर्जी है जिसमें आपके हाथों पर या पैरों पर या शरीर के किसी भी अंग में लाल रंग के खुजली वाले निशान हो जाते हैं। इनमें खुजली करने से कई बार चिपचिपा पानी भी निकलता है। जैसे जैसे समय बीतता जाता है ये निशान डार्क कलर के हो सकते हैं, थोड़े थिक हो सकते हैं और थोड़े ड्राई भी हो सकते हैं। अब हम ये समझते हैं कि एक्जिमा क्यों और कैसे होता है। एक्जिमा होने के मेनली दो कारण हैं, जेनेटिक या इन्वायरमेंटल। जेनेटिक या अनुवांशिक कारण से मतलब ये कि कुछ एक जीन्स होते हैं जिनकी मदद से हमारी स्किन की नॉर्मल प्रोटेक्टिव लेयर बनती है। जब ये जीन्स डिफेक्टिव हो जाते हैं तो हमारे स्किन की प्रोटेक्टिव लेयर अच्छे से बन नहीं पाती। ऐसे लोगों में एक्जिमा होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। जब ये स्किन की प्रोटेक्टिव लेयर अच्छे से नहीं बनती तो स्किन के थ्रू वाटर का लॉस होना इंक्रीज़ हो जाता है, जिससे स्किन ड्राई हो जाती है, इसमें सूजन आने लग जाती है। साथ ही साथ जब ये प्रोटेक्टिव लेयर अच्छी नहीं होती तो बाहर से एलर्जी पैदा करने वाले कण स्किन के अंदर आराम से प्रवेश कर सकते हैं, जिससे कि एलर्जीज हो सकती हैं स्किन में भी और बाकी शरीर के हिस्सों में भी। इसके अलावा जिन पेशेंट्स में स्किन का प्रोटेक्टिव लेयर अच्छे से नहीं बन पाता है उन पेशेंट्स में गुड बेनिफिशियल बैक्टीरिया की जगह हार्मफुल बैक्टीरिया भी ग्रो कर सकते हैं, जो कि समय समय पर स्किन में इन्फेक्शंस क्रिएट कर सकते हैं। अब बात करते हैं इन्वायरमेंटल फैक्टर्स की। जिन लोगों में एक्जिमा होने की टेंडेंसी है, जिनकी स्किन की लेयर प्रोटेक्टिव लेयर अच्छे से नहीं बन पाई है, उन पेशेंट्स में नॉर्मल एनवायरनमेंट में होने वाली चीज़ें भी एलर्जीज क्रिएट कर सकती हैं। जैसे कि अगर एक्जिमा के पेशेंट्स को सर्दी के मौसम में या लो ह्यूमिडिटी इन्वायरमेंट में जाना पड़े तो उन एरियाज़ में उनको एक्जिमा बढ़ जाता है। इसके अलावा अगर वो डस्ट माइट से या फिर पॉलन्स यानी कि फूलों के कणों से अगर संपर्क में आते हैं तो भी उनको एक्जिमा बढ़ने की टेंडेंसी रहती है। इसके अलावा अगर वो बार-बार हाथ धोते हैं या सोप या फिर डिटर्जेंट से, उनसे जो हार्मफुल केमिकल्स होते हैं वो उनकी स्किन में एंटर करके एलर्जीज क्रिएट कर देते हैं। अब बात करते हैं एक्जिमा के इलाज के बारे में। सबसे पहले जो चीज़ें आपको समझना ज़रूरी है, जो जो घरेलू इलाज आप कर सकते हैं उनके बारे में बात करते हैं। अगर आपको एक्जिमा है तो आपको कुछ एक सावधानियाँ बरतनी चाहिए, जैसे कि सबसे पहले आपको दिन में सिर्फ एक बार नहाना चाहिए पाँच से दस मिनट के लिए। जो पानी आप यूज़ करें वो बहुत ज़्यादा गर्म ना हो, गुनगुना हो। उसके अलावा जैसे आप साबुन इस्तेमाल करते हैं उनमें कलर, परफ्यूम या कोई भी एलर्जन नहीं होना चाहिए और वो प्रेफरेबली नॉन सोप क्लेंजर्स हों तो अच्छा रहता है। इनका पीएच न्यूट्रल हो तो बेहतर रहेगा। इसके अलावा जैसे ही आप नहा के निकलते हैं उसके बाद विद इन थ्री मिनट्स आपको मॉइस्चराइज़र लगा लेना चाहिए स्किन के ऊपर। मॉइस्चराइज़र ज़्यादा अमाउंट में लगाना चाहिए, इसको डेली लगाना चाहिए, हो सके तो दिन में दो बार भी लगाएं इसको। इसके अलावा मॉइस्चराइज़र में भी आपको सेम चीज़ें ध्यान देनी है कि इनमें कलर ना हो, एलर्जेंस ना हो या परफ्यूम्स ना हो। इसके अलावा अगर आपके हाथों में एक्जिमा है तो आपको बार बार हाथ नहीं धोने चाहिए। अगर आपको हाथ धोने की ज़रूरत पड़ती है तो इमीडिएटली हाथ धोने के बाद उसमें मॉइस्चराइज़र ज़रूर लगा लीजिए। अगर आपको पैरों में एक्जिमा है तो वहाँ पर भी आपको बार बार मॉइस्चराइज़र लगाने की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि पैर हमेशा एक्सपोज रहते हैं तो थोड़ा जल्दी ड्राई हो जाते हैं। इसके अलावा आपको एक और चीज़ याद रखनी है कि अगर आप मॉइस्चराइज़र नहीं इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आपको कोकोनट ऑयल का इस्तेमाल कर लेना चाहिए। कोकोनट ऑयल भी एक अच्छा मॉइस्चराइज़र की तरह काम करता है, बट इसमें सिर्फ एक ही प्रॉब्लम है कि इसको आपको बार बार लगाना पड़ता है क्योंकि इसका इफेक्ट जो है वो थोड़ा कम समय के लिए रहता है, बट अदरवाइज़ बहुत अच्छा मॉइस्चराइज़र है कोकोनट ऑयल। इसके अलावा आपको एनिमल्स से या पेट एनिमल्स से कांटेक्ट अवॉइड करना चाहिए क्योंकि कुछ लोगों को इनसे भी एलर्जी होती है या बढ़ जाती है। समर्स में आप मॉइस्चराइज़र लगाना थोड़ा कम भी कर सकते हैं, पर विंटर्स में लो ह्यूमिडिटी होने के कारण एक्जिमा बढ़ सकता है, तो इसलिए आपको विंटर्स में मॉइस्चराइज़र बार बार ज़रूर लगाना चाहिए। साथ ही साथ अगर आप वूलन क्लोथ्स पहन रहे हैं तो नीचे कॉटन के पूरी बाजू के कपड़े पहनें, उसके ऊपर आप वूलन क्लोथ्स पहन लें ताकि आपकी स्किन में इरिटेशन ना हो। इसके अलावा डस्ट माइट्स से भी एलर्जीज़ बढ़ने के चांसेस होते हैं, तो आपके घर में अगर कारपेट्स हैं तो उनको अवॉइड करें या हटा दें। साथ ही साथ वैक्यूम का इस्तेमाल करें और बार बार क्लीनलीनेस मेंटेन करें घर पर। अब बात करते हैं मेडिकल ट्रीटमेंट की। मेडिकल ट्रीटमेंट में भी मॉइस्चराइज़र्स बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, जैसे मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। इसके साथ साथ लगाने की स्टीरॉयड की क्रीम्स, जो कि आपके डॉक्टर आपके एक्जिमा के हिसाब से डिसाइड करते हैं कौन सी स्टीरॉयड क्रीम लगाने के लिए आपको देनी है, तो लगाने की स्टीरॉयड की क्रीम्स इसमें इस्तेमाल होती हैं इलाज में। साथ ही साथ एंटी एलर्जिक टैबलेट्स इस्तेमाल होती हैं ट्रीटमेंट में ताकि पेशेंट को itching ज़्यादा ना हो। अगर आपको एक्जिमा बहुत ज़्यादा है तो उस सिचुएशन में कई बार खाने के लिए स्टीरॉइड्स भी देने की ज़रूरत पड़ सकती है। अगर एक्जिमा में इन्फेक्शन हो गया है तो एंटीबायोटिक्स खाने की भी ज़रूरत पड़ सकती है आपको। इन सब दवाइयों के बावजूद भी अगर आपका एक्जिमा कंट्रोल नहीं हो रहा है तो बाकी इम्यूनिटी को दबाने की दवाइयाँ जैसे कि एजाथायोप्रिन, माइकोफिनोलेट मोफेटिल, साइक्लोस्पोरिन या फिर मेथोट्रेक्सेट या फिर बायोलॉजिक्स देने की ज़रूरत भी पड़ सकती है। इस वीडियो में मैंने आपको एक्जिमा के बारे में सभी कुछ बताने की कोशिश की है। इसके अलावा भी अगर आपके कुछ क्वेश्चंस हों जो कि मैं इस वीडियो में आंसर नहीं कर पाया हूं तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं उनका रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा।
Please subscribe to our channel, and for more such videos and information, please click on the bell icon. You can also follow us on Facebook, Twitter and Instagram.